सोशल मीडिया पर राष्ट्र और धर्म बचाने वाले कब अपनी पसंदीदा पार्टी को बचाने लगते हैं, पता ही नहीं चलता। ऐसे लोगों के लिए हिंदुस्तान हिंदुओं का स्थान है और हिंदुओं की सबसे बड़ी स्वघोषित पार्टी भाजपा है। यही वजह है कि सोशल मीडिया के राष्ट्रवादी एक ही समय पर पार्टी और राष्ट्र दोनों को एक साथ बचा रहे होते हैं। सोशल मीडिया के राष्ट्रवादियों की ताज़ा शिकार बनी है ब्रिगेडियर एल एस लिड्डर की बेटी आशना लिड्डर। बता दें कि तमिलनाडु में 8 दिसंबर को हुए हेलीकॉप्टर क्रैश में ब्रिगेडियर एल एस लिड्डर की मौत हो गई थी। 10 दिसंबर को दिल्ली के बरार स्क्वायर शमशान घाट पर ब्रिगेडियर का अंतिम संस्कार किया गया। इस क्षण की भावुक तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही हैं। जब दिल्ली में आशना अपने पिता को मुखाग्नि दे रही थी, तब सोशल मीडिया पर उन्हें वोक बताकर ट्रोल किया जा रहा था। ताज़ा जानकारी के मुताबिक ट्रोलिंग से परेशान होकर आशना ने अपना ट्विटर हैंडल डीएक्टिवेट कर दिया है। 17 साल की आशना के साथ ये सब सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि उन्होंने कुछ दिनों पहले देश की खराब हालत पर चिंता जताई थी और विपक्ष के नेताओं का ट्वीट लाइक किया था। ट्रोलिंग की मुख्य वजह बहुसंख्यकवाद का नशा और नेताओं की आलोचना को देश के लिए खतरा समझने की नाजी मूर्खता है। आशना ने कुछ दिन पहले एक जागरूक नागरिक की तरह यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की कार्यशैली पर सवाल उठाते हुए राज्य में उत्पात को कम करने का सुझाव दिया था। आशना ने जो किया वो देश के सभी नागरिकों को करना चाहिए। नेताओं से सवाल पूछना, उनकी कार्यशैली पर नजर रखना नागरिक धर्म होता है। अपने द्वारा चुने नेताओं से सवाल पूछते रहना जिंदा लोकतांत्रिक नागरिक की निशानी होती है। लेकिन अफसोस, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी का दावा करने वाले महान भारत के चिरकुट नेताओं की भावनाएं एक सत्रह साल की लड़की के सवाल से आहत हो जाती है। जिस इंडियन आर्मी के नाम पर ये चिरकुट नागरिक और उनके नेता नफरत का व्यापार करते हैं, उसी आर्मी ऑफिसर की बेटी को सोशल मीडिया पर रौंदते हुए इन्हें एक मिनट नहीं लगता। आशना को वोक कहकर ट्रोल किया जा रहा है। अब सवाल उठने लगा है कि ये वोक क्या है। भाजपा और उसकी सोशल मीडिया आर्मी ने जिस तरह पहले सेकुलर शब्द गाली बना दिया, वही अब वोक शब्द के साथ किया जा रहा है। वोक का मतलब होता है जागा हुआ। सवाल उठता है कि किसी के जागरूक होने से इन दक्षिणपंथी ट्रोल्स को क्या परेशानी है। दो दिन पहले पिता को खोने वाले सत्रह वर्षीय आशना की ट्रोलिंग देख कई पत्रकार, नेता और बुद्धिजीवी परेशान नजर आए। फिल्म मेकर और लेखक विनोद कापरी ने ट्वीट कर लिखा है कि जिस 16 साल की बेटी ने दो दिन पहले पिता को खोया, जिसने आज पिता को मुखाग्नि दी, उस बच्ची को आईटी सेल ने इस कदर परेशान किया कि उसे अपना ट्विटर हैंडल बंद करना पड़ा। वजह, उसने पिछले ट्वीट्स में देश के हालात पर चिंता जताई थी और विपक्षी नेताओं के ट्वीट लाइक किए थे। ये घिनौना नया भारत है। शिवसेना की नेता और राज्यसभा सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने ट्वीट किया है कि वो अभी सत्रह साल की है। उसने अभी अभी अपने पिता का अंतिम संस्कार किया है, जो एक आर्मी ऑफिसर थे। उसे उसके विचारों के लिए troll किया जा रहा है। वे उसकी जागृति को मॉडरेट करना चाहते हैं, उसे सही करना चाहते हैं। इस प्रक्रिया में उसने अपना अकाउंट डिलीट कर दिया है और कितना नीचे गिर जाओगे।